हेलो स्टूडेंट्स, हम अपनी डेली लाइफ में बहुत बार ऐसे सेंटेंस यूज़ करते हैं जिनमें हम अलग अलग परिस्थितियों में खोलना शब्द का यूज़ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि ऐसे सेंटेंसेस को english में हम कैसे बनाते हैं। तो चलिए पहला सेंटेंस लेते हैं। जैसे अगर मैं कहूँ मैंने बैंक में खाता खुलवाया, तो इसको मैं कहूँगा I opened an account in a bank. तो खाता खुलवाना को कहते हैं ओपन एन अकाउंट। नेक्स्ट है, वह पुष्टि करता है कि वह उसके रहस्य का भेद नहीं खोलेगा। तो यहाँ पर इसको english में कहेंगे he confirms that he won't disclose her secrets. तो रहस्य का भेद खोलना, इसके लिए हम यूज करते हैं डिस्क्लोज। ठीक है, डिस्क्लोज हर सीक्रेट्स। नेक्स्ट है, दरवाज़ा खोल दो। इसको हम कहेंगे ओपन द डोर। तो जब दरवाज़ा खोलते हैं तो खोलने के लिए क्या वर्ड यूज होता है? ओपन। नेक्स्ट सेंटेंस है, जूते खोल लो और आराम से बैठ जाओ। अब यहाँ पर जूते खोलने का अर्थ है जूते उतार लो। ठीक है, तो इसको हम english में कहेंगे put off your shoes and sit comfortably. तो यहाँ पर जूते खोल लो मीन जूते उतार लो और आराम से बैठ जाओ। अगर हम जूतों के तस्मे खोलने की बात कर रहे हैं तो उसको हम कहेंगे अनलेस योर शूज़। ठीक है, अनलेस योर शूज़। नेक्स्ट है, तुमने अपने बाल क्यों खोल रखे हैं। अब यहाँ पर बालों को खोलने की बात कही गई है, तो बालों को खोलने के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं? अंडन। तो इस सेंटेंस को हम यूज जब बोलेंगे english में तो हम क्या कहेंगे? Why have you undone your hair. तो बालों के लिए क्या यूज किया? बालों को खोलने के लिए अंडन। बालों को अंडन किया जाता है। जब बालों को खोला जाता है तो इट मीन्स बालों को हमने अंडन किया है। या हम ऐसे भी कह सकते हैं why are your hair undone. Next है, जुबान खोलो चुप क्यों हो। अब यहाँ पे जुबान खोलने की बात कही गई है, तो यहाँ पर भी खोलना वर्ड हमने यूज किया। तो यहाँ पर जुबान को जब खोला जाता है तो हम कहते हैं ओपन। तो हम कहेंगे open your tongue, why are you silent. जुबान खोलो, तुम चुप क्यों हो। नेक्स्ट, यह स्कूल किसने खोला था। तो कोई स्कूल है, अब उस स्कूल के खोलने की बात कही जा रही है। स्कूल खोलने का मतलब है कि यह स्कूल, इस स्कूल को शुरू किसने किया, इसकी आधारशिला या इसकी स्थापना किसने की। ठीक है, कोई स्कूल है, कॉलेज है, तो यहाँ पर हम इसको कहेंगे हु फाउंडेड या हु इस्टेब्लिश्ड दिस स्कूल. कृपया ये गांठ खोल दो। अब यहाँ पर गांठ खोलने की बात कही गई है, तो गांठ को जब खोलते हैं तो उसको अनटाई कहते हैं। तो हम यहाँ पर क्या कहेंगे? Please untie the knot. Next है, चलो इस पार्सल को खोलें और देखें कि इसमें क्या है। अब इस, अब एक पार्सल को खोलने की बात कही जा रही है, तो इसको हम english में ऐसे लिखेंगे लेट्स अनपैक या open this parcel and see what is in it. तो पार्सल को खोलने के लिए हम ओपन वर्ड भी यूज कर सकते हैं और अनपैक भी यूज कर सकते हैं, अनपैक द पार्सल।
नेक्स्ट है, कमल बिल्कुल भी हैरान नहीं दिखा, किसी ने पहले ही उसके सरप्राइज बर्थडे गिफ्ट की पोल खोल दी। अब यहाँ पर पोल खोलने की बात कही गई है, तो इसको हम english में लिखेंगे Kamal didn't look surprise at all, somebody must have let the cat out of the bag about her surprise birthday gift. तो पोल खोलना को क्या कहते हैं? Let the cat out of the bag. Next है, वह बहुत समझदार है, आपको उससे अपने दिल की बात खोल देनी चाहिए। यहाँ पर दिल की बात खोलने की बात कही जा रही है, तो इसको हम लिखेंगे she is very understanding, you should open your heart to her. तो यहाँ पर दिल की बात खोलना को क्या कहेंगे? Open your heart. Next है, डॉक्टर ने पट्टी खोली और घाव पर दवाई लगाई। यहाँ पर पट्टी खोलने की बात कही जा रही है, तो इसको हम लिखेंगे the doctor removed the bandage and applied some medicine to the wound. तो पट्टी खोलना को क्या कहेंगे? पट्टी खोलना को कहेंगे रिमूव, रिमूव द बैंडेज। तुम्हारे स्कूल कब खुलेंगे? अब यहाँ पर जैसे आपकी समर वैकेशन हो गई, ठीक है, या विंटर वैकेशन हो गई, और वैकेशन के बाद जब स्कूल खुलते हैं तो वहाँ पर ऐसी सिचुएशन में ये सेंटेंस बोला जाता है, तुम्हारे स्कूल कब खुलेंगे। तो यहाँ पर स्कूल खुलने का मतलब है स्कूल के रीओपन, रीओपन होना। तो हम कहेंगे when will your school reopen. यहाँ पर हम बिगिन वर्ड भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है, मैकेनिक ने मेरे मोबाइल को खोला। यहाँ पर हम कहेंगे इसको english में the mechanic took my mobile apart. यहाँ पर हमने यूज़ किया टेक अपार्ट। टेक अपार्ट का मतलब होता है किसी मशीन के पुर्जे अलग-अलग करना, ठीक है। तो मैकेनिक ने मेरे मोबाइल को खोला, the mechanic took apart my mobile. खाता खुलवाना को क्या कहेंगे? ओपन। जब हम खाते को खुलवाते हैं तो हम क्या वर्ड यूज करते हैं? ओपन। इसी प्रकार से जब कोई रहस्य खुलता है, रहस्य को खोलने की बात कही जाए तो हम क्या कहेंगे? डिस्क्लोज। हम खोलने के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे? डिस्क्लोज। दरवाजे को अगर खोलने की बात हो तो हम क्या वर्ड यूज करेंगे? ओपन। तो जूतों को अगर खोलने की बात कही जाए तो हम ये देखेंगे कि जूतों के तस्मे उतारने की बात कही जा रही है, तस्मे खोलने की बात कही जा रही है, जूतों को उतारने की बात कही जा रही है। तो अगर जूतों के तस्मे खोलने की बात कही जा रही है तो हम यू, यू, अ, जो वर्ड है वो यूज़ करेंगे अनलेस, अनलेस योर शूज़, ठीक है। अगर जूते उतारने के बारे में कहा जा रहा है तो हम कहेंगे पुट ऑफ। जब बालों को खोलने की बात कही जाए तो बालों को खोलना क्या कहलाता है? अंडन। तो जब बालों को खोलने की बात कही जाए तो हम खोलने के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे? अंडन। जुबान के खोलने की बात कही जाए तो जुबान को खोलने के लिए हम वर्ड यूज करते हैं ओपन।
कोई स्कूल है, कोई कॉलेज है, वो किसने खोला, मतलब वो शुरू किसने किया, उसकी, उसको, उसकी स्थापना किसने की, ठीक है। तो इसके लिए हम जो वर्ड है वो यूज करते हैं फाउंड या इस्टेब्लिश। अगर गांठ खोलने की बात कही जाए तो हम वर्ड यूज करते हैं अनटाई। गांठ अगर खोलने के लिए कहा जाए तो खोलने के लिए क्या वर्ड यूज होगा, अनटाई। पार्सल को अगर खोलने की बात कही जाए तो हम पार्सल के लिए ओपन वर्ड भी यूज कर सकते हैं और अनपैक भी यूज कर सकते हैं। अब पोल खोलना को क्या कहते हैं, पोल खोलना के लिए एक इडियम यूज किया जाता है let the cat out of the bag. किसी के सामने अपने दिल की बात खोलना, अर्थात अपने दिल की बात कहना, तो दिल की बात खोलना इसको कहेंगे open heart, open one's heart. पट्टी खोलना को कहते हैं रिमूव, ठीक है। जब पट्टी को खोला जाता है तो पट्टी को खोलने के लिए हम खोलने वर्ड के लिए क्या यूज करते हैं, जब पट्टी को खोलने की बात कही जाए तो हम खोलने के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे, रिमूव। तो पट्टी खोलना मतलब रिमूव द बैंडेज। अब स्कूल है, कॉलेज है, मान लीजिए स्कूल जो है थोड़े से ब्रेक लिया उन्होंने, कोई समर वैकेशन, विंटर वैकेशन या कोई छुट्टियां गिर गई, ठीक है, छुट्टियां हुई स्कूल या कॉलेज में बच्चों की, उसके बाद छुट्टियों के बाद जब स्कूल या कॉलेज खुलते हैं तो उसको हम कहते हैं रीओपन या बिगिन वर्ड भी यूज कर सकते हैं। कोई मशीन वगैरह को खोला जाता है तो उसको कहते हैं हम टेक अपार्ट, ठीक है। टेक अपार्ट का मतलब होता है पुर्जों को अलग-अलग करना। जब भी कोई जैसे मोबाइल ठीक करना है तो उसके स्पेयर पार्ट्स थोड़े से अलग करने पड़ते हैं, कोई मशीन वगैरह ठीक करनी है तो उसके स्पेयर पार्ट्स अलग, तो जब भी स्पेयर पार्ट्स अलग करने के संदर्भ में अगर खोलना वर्ड यूज़ किया जाए तो हम कहेंगे टेक अपार्ट। तो कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video, happy learning, bye bye.